हेलो फ्रेंड, आज हम इस वीडियो में आप लोगों को बताएंगे ह्यूमन डिजीज यानी कि मानव रोग से related very very important objective question जो आपके हर एग्जामों के लिए सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिया गया है। तो आपसे छोटा सा रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए चलते हैं वीडियो की ओर। क्वेश्चन नंबर वन है, यौन संचारित जीवाणु रोग कौन है। देखिए क्वेश्चन को समझ लीजिए कि यौन संचारित जीवाणु रोग कौन है, ये आपसे क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। यौन संचारित रोग उसको बोला जाता है जो सेक्सुअल के मदद से फैलता है, सेक्सुअल डिजीज होता है, उसी को यौन संचारित बोला जाता है। लेकिन उसमें भी जीवाणु से होने वाला रोग ये पूछा जा रहा है। ऑप्शन है एड्स, ऑप्शन बी है सिफिलिस और ऑप्शन सी है हर्पीज और ऑप्शन डी है हेपेटाइटिस। तो यौन संचारित जीवाणु रोग कौन है, मतलब कि सेक्सुअल डिजीज में जीवाणु से फैलने वाला रोग कौन है, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, सिफिलिस जो है, सिफिलिस वो यौन संचारित जीवाणु रोग है। और आपको बता देते हैं कि एड्स जो है वो वायरस से फैलने वाला रोग है, सिफिलिस ऑप्शन बी बैक्टीरिया जिसको जीवाणु हिंदी में बोलते हैं, और हर्पीज जो है वो भी वायरस से फैलने वाला रोग है, हेपेटाइटिस वो भी वायरस से फैलने वाला रोग है। और यौन संचारित को शॉर्ट फॉर्म में क्या बोलते हैं, तो यौन संचारित रोग को शॉर्ट फॉर्म में एस टी डी बोलते हैं। एस टी डी मतलब sexual transmitted disease. Next question है, टाइफाइड के जीवाणु का खोज कौन किए थे। देखिए टाइफाइड के जीवाणु का खोज कौन किए थे, option A Funk, option B है रोबर्थ और ऑप्शन सी है लैंडस्टीनर और ऑप्शन डी है स्टेनार्च। कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, रोबर्थ ने टाइफाइड के जीवाणु का खोज किए थे। और आपको बता देते हैं कि फंक जो थे वो विटामिन का खोज किए थे, लैंडस्टीनर जो थे वो रक्त समूह का खोज किए थे और स्टेनार्च जो थे वो लिंग हार्मोन का खोज किए थे। और आपको बता देते हैं कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा ताकि आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किस कवक के कारण गंजेपन का रोग होता है। देखिए इनमें से किस कवक के कारण गंजेपन रोग होता है, ऑप्शन है टीनिया कैपिटिस, ऑप्शन बी है एक्रेस स्कर्वी और ऑप्शन सी है टीनिया पेडिस और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो सही है, टीनिया कैपिटिस के कारण जो है वो गंजेपन का रोग होता है, मतलब कि जो बाल झड़ने का रोग होता है वो टीनिया कैपिटिस के कारण होता है, ऑप्शन ए सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलियो का पहला प्रभावी टीका किसके द्वारा तैयार किया गया था। ऑप्शन है जेसेफ गिब्बन, ऑप्शन बी है जोनास ई साल्क और ऑप्शन सी है रॉबर्ट एडवर्ड और ऑप्शन डी है जेम्स सिम्पसन। कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो यहाँ पे ऑप्शन जो बी है वो सही है, जोनास ई साल्क के द्वारा क्या पोलियो का पहला प्रभावी टीका जो है वो जोनास ई साल्क के द्वारा तैयार किया गया था। ठीक है, ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी बीमारी एडीज एजेप्टी द्वारा फैलती है। देखिए एडीज एजेप्टी के द्वारा नहीं फैलती है, इसमें से कौन सा ऑप्शन जो है वो एडीज एजेप्टी के द्वारा नहीं फैलती है, कौन सा बीमारी है। Option A chikungunya, option B है डेंगू और ऑप्शन सी है चिकन पॉक्स और ऑप्शन डी है पीलिया। कौन सा बीमारी है जो एडीज एजेप्टी के द्वारा नहीं फैलता है, तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, चिकन पॉक्स जो है वो एडीज एजेप्टी के द्वारा नहीं फैलता है। और आपको बता देते हैं कि चिकन गुनिया जो है, चिकन गुनिया वो एडीज एजिप्टी के द्वारा फैलता है। डेंगू बीमारी जो है वो भी एडीज एजिप्टी के द्वारा फैलता है और चिकन पॉक्स जो है वो एडीज एजिप्टी के द्वारा नहीं फैलता है और पीला बुखार जो है वो एडीज एजिप्टी के द्वारा फैलता है। ठीक है, किसके द्वारा? एडीज एजिप्टी के द्वारा फैलता है, वो पूछा जा रहा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा रोग कवक से होता है? देखिए ये ऑप्शन में से कौन सा बीमारी है जो कवक से होता है? ऑप्शन ए है दामा और ऑप्शन बी है एथलीट फुट और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है मलेरिया। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है, ऑप्शन सी वो सही है। ठीक है, ऑप्शन सी जो है वो सही है कि मतलब कवक से होने वाली बीमारी कौन है? दमा और एथलीट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिलीमंस के कारण कौन सा बीमारी होता है? ऑप्शन ए है अतिसार और ऑप्शन बी है फाइलेरिया और ऑप्शन सी है ए और बी दोनों और ऑप्शन डी है उपयुक्त सभी। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, ए और बी दोनों। ठीक है, अतिसार और फाइलेरिया दोनों जो बीमारी है वो होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज रोग के टीके की खोज किसने किया था? ऑप्शन ए है रॉबर्ट हसल और ऑप्शन बी है रॉबर्ट कोच और ऑप्शन सी है लुई पास्चर और ऑप्शन डी है लिवरन। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन सी जो है वो सही है, लुइस पास्चर जो थे वो रेबीज के टीका की खोज किए थे, ऑप्शन सी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ के कारण निम्न में से कौन सा रोग होता है? देखिए किसके कारण? तो प्रोटो प्रोटोजोआ के कारण। ठीक है, प्रोटोजोआ के कारण कौन सा बीमारी होता है ये बताना है। ऑप्शन ए हैजा, ऑप्शन बी मलेरिया और ऑप्शन सी क्षय रोग और ऑप्शन डी है टाइफाइड। कौन सा बीमारी जो है वो प्रोटोजोआ के कारण होता है? तो मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ के कारण होता है। देखिए मलेरिया प्रोटोजोआ के कारण होता है, ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मच्छर मलेरिया का वह वाहक है। देखिए मच्छर मलेरिया का वह वाहक है, यह सबसे पहले किसने बताया था कि जो मलेरिया जो बीमारी है वो मच्छर से ही फैलता है, ये सबसे पहले कौन बताया था, ये आपको बताना, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑप्शन है रोनाल्ड रॉस और ऑप्शन बी है लिवरन और ऑप्शन सी है रॉबर्ट कोच और ऑप्शन डी है लुई पास्चर। कौन बताए थे कि मच्छर से ही मलेरिया का बीमारी फैलता है? तो ऑप्शन डी सही है, लुई पास्चर जो थे वो सबसे पहले बताए थे कि मच्छर से ही मलेरिया का बीमारी फैलता है, मतलब कि मच्छर जो है वो मलेरिया का रोग फैलाने वाला है, वाहक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टिटनेस रोग किस अंग को प्रभावित करता है? टिटनेस जो बीमारी है वो किस अंग को प्रभावित करता है? ऑप्शन ए तंत्रिका तंत्र, ऑप्शन बी आंत और ऑप्शन सी है श्वसन नली और ऑप्शन डी है फेफड़ा। कौन सा अंग को प्रभावित करता है? तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है, तंत्रिका तंत्र को टिटनेस बीमारी जो है वो प्रभावित करता है, मतलब कि पूरे शरीर को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटोजोआ की वजह से कौन सी बीमारी होता है?
देखिए प्रोटोजोआ यहाँ पे बताया जा रहा है कि प्रोटोजोआ के कारण कौन सा बीमारी होता है। ऑप्शन ए है मलेरिया, ऑप्शन बी है फायर फायर, ऑप्शन सी है पेचिस और ऑप्शन ए बी सी तीनों। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन जो डी है वो सही है, ए बी सी तीनों, मतलब मलेरिया भी, पायरिया भी और पेचिस भी, तीनों। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सीसा विषाक्तता के रूप में भी जाना जाता है, मतलब कि सीसा विषाक्तता के रूप में जाना जाता है। इताई, इताई, पम्बियम, स्नायुशूल और ऑप्शन डी है बाइसिनोसिस। कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है वो सही है, प्लम्बियम। ठीक है, प्लम्बिसम, ऑप्शन बी सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरल रिहाइड्रेशन थेरेपी की सलाह किस रोग में दी जाती है? देखिए ओरल रिहाइड्रेशन मतलब कि ओ आर एस जो होता है उसका सलाह किस रोग में दिया जाता है? ऑप्शन है तपेदिक, ऑप्शन बी टाइफाइड, ऑप्शन सी है टेटनस और ऑप्शन डी है हैजा। किस रोग में दिया जाता है? तो यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही है, हैजा के बीमारी में ओ आर एस का सलाह दिया जाता है। और ओ आर एस का फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। ठीक है, ओ आर एस का full form oral rehydration solution होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, मीनामाटा रोग किसके कारण होता है? मीनामाटा जो रोग है वो किसके कारण होता है? ऑप्शन ए पारा और ऑप्शन बी है सीसा और ऑप्शन डी है कैडमियम और ऑप्शन डी है जिंक। किसके कारण होता है? तो यहाँ पे हम आपको बता देते हैं कि मिनीमाटा जो रोग है वो पारा से होता है, पारा के कारण होता है। ऑप्शन ए सही है। और ये वीडियो अब समाप्त होता है। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन जरूर दबा दीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।